ये है इंदू ब्रोडकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन नियूज हर पल हर शन हर सच अलग अलग समय में होने वाले विधान सभाचुनाव के लिए वन नेशन वन इलेक्शन बिलकुल संभाव नहीं होगा उन्होंने कहा कि ऐसी परिस्थिती में दुबारा संसोधन करना जरूरी हो जाएगा प्रैक्टिकल नहीं देखता आज के समय से और आज के समविधान की जो विवस्ता हैं उसके तहत प्रैक्टिकल की बाती नहीं है ये संभाव हो सकता है यदि आप समविधान में ऐसा शंशोधन करें एक कि जो पांच साल का कारेकाल वन नेशन वन इलेक्शन लागू हो गया एक जनवरी दो हजाट पच्चिस से मान लीजे अब पूरे देश की विधान सभाओं का और देश की लोग सभा का इलेक्शन एक साथ होगा पांच साल के लिए वो चलेंगे सरकार दो साल बाद सरकार गिर जाती है कहीं कि किसी राज की या केंदर की सरकार दो साल बाद गिर गई आग समभी धान का प्रवधान है कि सरकारें पांज साल इंटार के लिए चूनी जाएंगे 2025 को चालु किया दो साल बाद 2027 में केंट सरकार गिर गिर गई या किसी राज की सरकार गिर गिर गई और वह पांज साल के लिए चुनी जाएगी तो उसका अगला election कब आएगा 2021 गर्मिंट्स अगर गिरती हैं, तो अब अगर चुनके आएंगी, तो 6-5 साल के समय के लिए ही चुनके आएंगी, या आप चुनाओ ही नहीं कराओगे, अभी एक साथी ने पूछा कि गवर्नर रूल लगा देंगे, क्या प्रेज़न्स रूल लगा देंगे, क्या, तो आप कह होगे, कि हमको तो 5 साल का मिंटिन करना है, एक साल में अभी सरकार गिर गई, तो अब चुनाओ नहीं होगा, क्योंकि वन इलेक्शन, वन इलेक्शन का क्रम तूट जाएगा, तो 4 साल के लिए गवर्नर रूल रहेगा, चार साल के लिए प्रेज़न्स रूल रहेगा, और सम पात साल का क्रम तूट जाएगा, तो 5 साल हम नहीं बदल रहेगा, अब ये जो शेश समय के लिए इसमें गवर्नर रूल या राश्पती साशन लगे।